हाय, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो नई वैकेंसीज आई हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव की एआई में, उनके थोड़ा डिटेल एक गो थ्रू कर देता हूं मैं आपको एडवर्टाइजमेंट, ताकि मेरा कुछ इनपुट आपको काम आ जाएगा। और बहुत सारे लोग आप लोग मैसेज भी कर रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि इसके रिगार्डिंग एक वीडियो बना दो, तो मैं सोचा एक बना देता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ। तो स्क्रीन पे देख रहे हो कि जैसे कि नोटिफिकेशन आया तो रिक्रूटमेंट वाली साइट में जाएंगे, एआई की रिक्रूटमेंट वाला जो टैब है उसके अंदर देखोगे तो ये वाला पार्ट है, recruitment of junior assistant, senior assistant, junior executives. ठीक है, दो लिंक दिए हुए हैं, एक पे क्लिक करोगे तो ऐसा दिखेगा, इसमें ये दबाओगे डाउनलोड वाला तो खुलेगा ये वाला एडवर्टाइजमेंट, फुल एडवर्टाइजमेंट जो है। और जो दूसरा वाला लिंक है यहाँ पे, ये दूसरा वाला लिंक खोलोगे तो ये खुलेगा जिसमें तीन ऑप्शंस हैं। एक तो नोटिस दिया है उन्होंने कि जो पहले 21 तारीख को उन्होंने रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन निकाला था उसमें कुछ चेंजेस करे और 25 तारीख को फिर से निकाला गया। लेफ्ट साइड में देख रहे हो आप, लिखा हुआ है 25/7/2023। तो पुराना जो है वो कैंसिल हो गया, नया वाला, पुराने पे डिस्कस नहीं करेंगे, नया वाला देखेंगे डायरेक्ट। ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग ये नोटिस है, इधर क्लिक करोगे तो दिख जाएगा। फिर ये इंस्ट्रक्शंस है कि एप्लीकेशंस कैसे भरने हैं एप्लीकेंट को, तो वो मेरे को नहीं लगता मेरे को बताने की ज़रूरत है, आप लोग स्मार्ट इनफ है वो देख सकते हैं। फोटोग्राफ का साइज़ क्या होना चाहिए, साइन वगैरह कैसे होना चाहिए, वो उन सब पे नहीं जा रहा हूँ, है ना। थर्ड वाला जो है physical and endurance and physical measurement, ये काम का है, तो इसके गो थ्रू कर जाऊँगा मैं। uh, इसमें भी फायर सर्विसेज के लिए ही एलिजिबल है ये, ठीक है। uh, मतलब ये टेस्ट जो होगा वो फायर एलिजिबल, फायर सर्विसेज के लिए ही है। तो ये क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ का पीडीएफ खुल जाएगा, है ना। तीनों मैं गो, दोनों गो थ्रू कर देता हूँ तो समझ गए होगे। तो जैसे यहाँ पर आते हैं अपन लोग, तो लिखा क्या है, recruitment of junior assistant, senior assistants and junior executive in AI. Junior assistant, senior assistant group C की पोस्ट है, जूनियर एग्जीक्यूटिव ग्रुप बी की पोस्ट है। इन दोनों में भी जूनियर असिस्टेंट और जूनियर सीनियर असिस्टेंट में जूनियर वाला थोड़ा नीचे वाली पोजीशन है, सीनियर वाली ऊपर वाली, नाम से पता चल रहा है ना। एडवर्टाइजमेंट 323 है। यहाँ पर देखोगे आप तो ये लाइन याद रखिएगा, एआई क्या करती है कोई पूछे तो बोलना कि रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनकी क्रिएटिंग, अपग्रेडिंग और मेंटेनिंग और मैनेजिंग की civil aviation infrastructure both in ground and air space in our country. अपने कंट्री में जो एयर स्पेस है और ग्राउंड का पार्ट है वो पूरा एआई मैनेज करती है। मैनेज करना, मेंटेन करना, अपग्रेड करना और क्रिएट करना, कभी इंटरव्यूज़ में काम आ जाएगा। सिविल एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर अपन मेंटेन करते हैं। काम, काम की बातें पे आते हैं। एप्लीकेंट्स को ऑनलाइन थ्रू ही करना है अप्लाई, कोई ऑफलाइन मोड नहीं है, तो ये ध्यान रखिए, या फिर कोई और अदर मोड नहीं है, ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना है, वो भी इसी साइट पे। फिर पोस्ट पे आते हैं जो बहुत क्रीम वाली पोजीशन है वो ये है, Common Cadre. आप सब लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं शायद इसके लिए, और होना भी चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा वैकेंसी है, ठीक है। जूनियर असिस्टेंट, ये, ये पोजीशन का नाम है, मतलब पोस्ट का नाम है, समझ लीजिए आप, आप जिस डेजिग्नेशन पे रहेंगे वो ये है जूनियर असिस्टेंट, और जो ब्रैकेट में लिखा है वो डिपार्टमेंट है, मतलब ऑफिस वाला वर्क है जूनियर असिस्टेंट। ग्रुप सी की पोस्ट है, काफ़ी नीचे की पोस्ट है ये, तो अ, अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई ज़रूर करें, ठीक है। दूसरा वाला देख रहे हैं तो उससे थोड़ा ऊपर की पोजीशन है सीनियर असिस्टेंट की, लेकिन ये अकाउंट्स विभाग में, अकाउंट, अकाउंट्स डिपार्टमेंट में आपका होगा। सीनियर असिस्टेंट कहलाओगे आप, किस कैडर में हो बोलोगे तो अकाउंट्स में हो। जैसे मैं हूँ तो मैं जूनियर एग्जीक्यूटिव हूँ, किस कैडर में हूँ, सी एन एस में हूँ मैं, है ना। कोई ए टी सी वाला होगा, जूनियर एग्जीक्यूटिव है तो ब्रैकेट में ए टी सी होगा वो, या ए टी एम भी बोलते हैं कभी कभार उनको, ठीक है। तो ये ग्रुप सी की पोस्ट जो है वो ये है, नौ नौ है, देख रहे हैं आप टोटल। इसमें भी डिवीज़न देख रहे हैं पूरा आप लोग, ये तो समझ ही गए होंगे, अ, मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है। E X S M means ex serviceman है, और यहाँ P W D mean physique person with benchmark disability, है ना। उनके में भी टाइप होता है A B C D E, उनके हिसाब से वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो ये दो हो गए। तीसरा जूनियर एग्जीक्यूटिव Common Cadre, ये तो बहुत लोग भरना चाह रहे हैं, इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, सबके लिए भी वैकेंसी है सिवाय एक्स सर्विसमैन को छोड़ के, है ना। अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है भाई, बहुत कम दाम में आपको बहुत अच्छी चीज़ मिल जा रही है, ले लो। आजकल कितना महंगाई है, अभी कल ही परसों दो सौ रुपये, ये क्या एक सौ साठ रुपये में एक टमाटर खरीद के लाया किलो, है ना। फिर यहाँ फाइनेंस आते हैं, फाइनेंस वाला आ, का अपना देख रहे होगे आप, इनकी भी वैकेंसी अच्छी है, तो फाइनेंस वाले भी ट्राई मारिए, अच्छी पोजीशन मिल रही है आपको। और फिर उसके बाद मतलब इस पर क्या बोलूँ, बॉन्ड वॉन्ड भी नहीं है तो अच्छा है, ठीक है। फायर सर्विसेज जो है उसमें वैकेंसीज बहुत कम है, तीन है यूआर में, पर एक्टिव पोजीशन है ये थोड़ी, है ना, ध्यान रखिएगा। वही जान बचाने वाला, आग में कोई जल रहा है तो आप जान बचाएं, एकदम ऐसी हीरो वाली फीलिंग आएगी। लॉ वाले लीगल केसेस के लिए है, लीगल मतलब केसेस जो रहते हैं वो हैंडल करते हैं, तो उसके लिए जूनियर एग्जीक्यूटिव लॉ है। ये डेजिग्नेशन है, ये डिपार्टमेंट है, ठीक है। अठारह वैकेंसीज है, सब कुछ दिख रहा है, समझ में आ रहा है, आ, कुछ भी मेरे को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है। ये एब्रीवेशंस हैं, यू आर का मतलब unreserved, W E W S का इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, ये सब समझते होगे आप। नीचे आता हूँ मैं, यहाँ पर दिया हुआ है post identified suitable for person with benchmark disability. ये डिसेबिलिटी वाले ज़्यादा समझेंगे, जो मेरे को समझ में आया मैं बताता हूँ। ये सारे पोस्ट हैं, पाँच छः पोस्ट हैं, यहाँ ऊपर दिख रही है छः पोस्ट हैं। इनके लिए क्या क्या फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स है, जैसे S S T W M F, S S T W मतलब एब्रीवेशन यहाँ लिखा है, मतलब एस मतलब सिटिंग, एस टी मतलब स्टैंडिंग, ये सारी चीज़ें कर पाए वो फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स हैं। और यहाँ पर सूटेबल कैटेगरीज कौन सी हैं, जैसे ए टाइप के, जी यहाँ पर दिया हुआ ना ए टाइप की पोस्ट है ये देखिए, तो ए टाइप के लिए बी और एल वी वाले सूटेबल है। मतलब बी और एल बी मतलब, बी मतलब क्या होता है ब्लाइंड, एल बी मतलब लो विजन वाले, ऐसे करके दिया हुआ है, सबके लिए दिया हुआ है। जैसा कि मैंने कहा डिसेबिलिटी वाले ज़्यादा समझेंगे इसको, है ना। तो ऐसी सारे पोस्ट के लिए ध्यान रखिए, फायर के लिए नहीं है, not applicable. Fire वाली थोड़ी एक्टिव पोजीशन है, उसमें ट्रेनिंग वेनिंग भी रहेगी, उसमें उसके जो रिक्रूटमेंट वाले जो कंडीशंस हैं वो थोड़े हैवी हैं, वो ये इसमें दिख ही जाएगा आपको, बताऊंगा फिजिकल टेस्ट वगैरह में ये सब में। और नीचे आते हैं, सीधे आते हैं काम की बात पे, और ये है क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस, ठीक है। जूनियर असिस्टेंट के लिए सिर्फ ग्रेजुएट होना है आपको, ठीक है, ग्रेजुएट हैं बढ़िया है, अप्लाई करें, टेस्ट दें, जॉब मिल जाएगी, ठीक है। सीनियर असिस्टेंट में भी वैसे ही है, लेकिन प्रेफरेबली बीकॉम वालों को किया जाएगा, पर भी आप अप्लाई ज़रूर करें अगर एलिजिबल हैं तो। प्रेफरेबल है, ऐसा नहीं है कि उन्हीं को लेंगे, ठीक है। को, कोई ढंग का बंदा मिल रहा हो तो बीकॉम को ना रेफ़र करके आपको भी रेफ़र कर सकते हैं। दो साल का रेलिवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए in the field of financial statement, taxation, audit, other finance accounts related field experience, ठीक है। इन सब में आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए दो साल का। अकाउंट सेक्शन में है आप, अकाउंट डिपार्टमेंट में है तो उसी से रिलेटेड एक्सपीरियंस भी मांग रहा है वो, ठीक है। और ये भी दिया हुआ है कि ग्रेजुएट प्रेफरेबली बी कॉम, ये दोनों चीज़ की रिक्वायरमेंट देख रहे हैं आप, है ना। तो एक्सपीरियंस में देखेंगे आप, यहाँ लिखा हुआ है डिग्री के दौरान अगर आप कोई एक्सपीरियंस ले रहे हैं तो वो नहीं माना जाएगा, डिग्री के बाद वाला जो एक्सपीरियंस है उसी को काउंट किया जाएगा। हैश का मतलब देख रहे हैं, यहाँ हैश लिखा हुआ है, एक्सपीरियंस को डिफाइन कर रहा है वो, एक्सपीरियंस का मतलब वो क्या कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद आते हैं एनी ग्रेजुएट, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है भाई। जूनियर एग्जीक्यूटिव Common Cadre पहली बार बन रहा है, एनी ग्रेजुएट मांगा है, ना सिक्सटी परसेंट, ना सेवेंटी परसेंट, ना sixty five percent, B B tech, B pharma, B com, जो भी किया है आपने, ग्रेजुएट हैं एज फार एज आप अप्लीकेबल हैं इसके लिए, ठीक है। बहुत अच्छी पोजीशन है, डेस्क जॉब मिल रही है भाई, इतनी जूनियर एग्जीक्यूटिव मैं भी हूँ भाई, मेरे को गेट देना पड़ा था <laughs> आप लोग को एक एग्ज़ाम निकाल के मिल रही है पोजीशन, इतनी सैलरी मिलेगी जितनी मुझे मिल रही थी, तो अच्छी पोजीशन है मैं बोलूँगा, ज़रूर ट्राई करें। वैकेंसीज भी बहुत अच्छी है, तो मेरे को तो लगता है कि एकदम टूट पड़ना चाहिए आपको। फिर आते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव फाइनेंस पे। फाइनेंस पे देखोगे तो एमबीए की रिक्वायरमेंट है, या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए मैनेजमेंट में, स्पेशलाइजेशन जिसकी फाइनेंस होनी चाहिए, ठीक है, या फिर कॉस्ट अकाउंटेंट होना चाहिए आपको, या फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट, या फिर चार्टर्ड फाइनेंशियल एनालिस्ट, ये इन सब में से कोई भी डिग्री है आपके पास तो फाइनेंस के लिए आप एलिजिबल है, ठीक है। एक्सपीरियंस सिर्फ यहीं मांगा है और कहीं मांग नहीं रहा है। फिर उसके बाद हो गया बैचलर्स डिग्री, ये जूनियर एग्जीक्यूटिव फायर सर्विसेज के लिए। फायर सर्विसेज के लिए बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग या फिर bachelors degree in technology, BTech या BE in fire engineering, either mechanical engineering या फिर automobile engineering. B B tech होना है आपको आइदर फायर से, मैकेनिकल से या फिर ऑटोमोबाइल से, ठीक है।
फिर उसके बाद जूनियर एग्जीक्यूटिव लॉ है, यहाँ पर देख लीजिए प्रोफेशनल डिग्री लॉ में होनी चाहिए, 3 year regular course after graduation या फिर 5 year integrated regular course after plus two, इन दोनों में से कोई भी हुआ तो उसको कंसिडर कर रहा है ये professional degree in law. And candidate should be eligible to get himself enrolled as a advocate in bar council of India. ये तो लॉ वाले ज़्यादा समझेंगे, एडवोकेट की तरह एनरोल्ड कर सकें आप, एलिजिबल होने चाहिए मतलब, हाँ, to do practice in court in India, ठीक है। ये भी लाइन समझा दिया मैं। आ, बाकी डिग्री डिप्लोमा की क्या रिक्वायरमेंट्स है देखें, बस एक डिग्री होनी चाहिए रिकग्नाइज्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी से, ठीक है, बस उतना काफ़ी है, कोई परसेंटेज नहीं मांगा गया। देखिए पास मार्क्स और equivalent for bachelor's degree and also for PG degree diploma including MBA, CA, ICWA। जो पुराने वाले से चेंज किया गया वो यही है, यहाँ पे एक ऐड डाल, ऐड किया गया, एमबीए वगैरह भी ऐड किया गया, यहाँ पर I C W A, C A वगैरह भी था, है ना, आई सी डब्ल्यू ए था पहले, तो वो चेंज आया एक, ठीक है। फिर उसके बाद B B tech degree are allowed to apply against the post for which essential qualification is prescribed as bachelor's degree in engineering. जहाँ पर एलिजिबल है आप बी वाले, वो भी वो जगह पे आप अप्लाई कर सकते हैं, एनी ग्रेजुएट में भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर दो पोस्ट पे करना है तो अलग-अलग रजिस्टर करना पड़ेगा, ये भी लाइन लिखी हुई है इसमें, ठीक है। और नीचे आते हैं काम की चीज़, हाँ एज लिमिट देख लीजिए, 30 साल के होने चाहिए जूनियर असिस्टेंट के लिए एज ऑफ 4/9/2023, अ, क्योंकि ये डेडलाइन है, लास्ट डेट है सबमिशन करने के लिए फॉर्म का। फिर उसके बाद 30 साल इसमें भी सीनियर असिस्टेंट के लिए भी है, 27 साल होनी चाहिए जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए। इसमें रिलैक्सेशंस हैं जो नॉर्मल रहते हैं, 5 साल एस सी एस टी के लिए, 3 साल ओ बी सी के लिए नॉन क्रीमी लेयर, और फिर उसके बाद और नीचे आएंगे 10 साल पी डब्ल्यू डी के लिए है। अ, सबका डेट कैसे देखा जा रहा है, डिसेबिलिटी इशूड ऑन और बिफोर 4/9/2023, लास्ट डेट है सबमिट करने की एप्लीकेशन, ठीक है। फिर एक्स सर्विस मैन का रहता होगा उनके हिसाब से भाई रिलैक्सेशन मिल रहा है, इसमें लिखा नहीं है time, issued from the time to time, ऐसा कुछ होता होगा उनका, मेरे को तो नहीं पता इसमें। फिर जो एक और रिलैक्सेशन है वो है 10 साल की, candidates who are in regular service of ये मेरे जैसे लोग रेगुलर सर्विस में है, कोई आना चाह रहा है इसमें तो मेरे को 10 साल की छूट है एक्स्ट्रा, ठीक है। फिर उसके बाद पोस्ट कोड 1 और 2 के लिए ये एक स्पेशल है जो यूजुअली रिलैक्सेशन ये नहीं मिलता है। Age relaxation up to 35 years for widows comma divorce womens and women judicially separated from their husband and who are not remarried, है ना। सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है सब। विडोज़ हैं अगर, डिवोर्स वुमेन है या सेपरेटेड रह रही हैं तो उनके लिए भी 35 साल तक छूट है। दैट बशर्ते उनको ये डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। डेथ सर्टिफिकेट अगर अ, नहीं है उनके हस्बैंड तो, अ, और रीमैरी नहीं किया है उन्होंने तो वो विडोज़ कहलाएंगे और उन, उन वो एलिजिबल हैं। Certified copy of court conveyance, अगर सेपरेशन के कुछ डॉक्यूमेंट्स है तो वो डालने पड़ेंगे आपको, तो वो उस पर मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, समझ जाएंगे जो लोग होंगे इस कैटेगरी में बिलोंग करते होंगे, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ Accepted no subsequent changes, ये तो कुछ उतना खास नहीं है, अ, समझ गए होंगे आप। डेट ऑफ बर्थ वैसी ही रहनी चाहिए, वो जो टेंथ ट्वेल्थ में रहती है अ, वही एक्सेप्ट होगी, मतलब डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए। फिर उसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन पाँच आठ दो हज़ार तेईस से अगस्त में शुरू हो जाएगी और सितंबर में देख रहे हैं आप लास्ट डेट है, ठीक है। और ऑनलाइन एग्जामिनेशन का ऐसा डेट नहीं बताया है, ना ही सिलेबस बताया है, तो उसके लिए वेट करना है। प्रेस नोट में देखते रहिएगा, जब भी आएगा तो रेडी रहिएगा उसके लिए। फिर उसके बाद पे स्केल है, यहाँ पर आईडीए का मतलब होता है इंडस्ट्रियल डीयरनेस अलाउंस। दो टाइप के डीयरनेस अलाउंस होते हैं, कुछ लोगों के क्वेरीज थी है कि एक सेंट्रल टाइप का डीए होता है और एक इंडस्ट्रियल टाइप का डीए होता है। अपना इंडस्ट्रियल डीए लगता है। इंडस्ट्रियल डीए अभी फ़िलहाल आज की डेट में एज ऑफ now जुलाई के बाद चेंज होके 39.2% चल रहा है, 39.2% ऑफ बेसिक पे, है ना। सेंट्रल डीए क्या है, 42% चल रहा है अभी। ये सेंट्रल गवर्नमेंट पोजीशन नहीं है, ना ही स्टेट गवर्नमेंट पोजीशन है, ये पीएसयू है। इसमें, इसमें गवर्नमेंट का स्टेक है बस, है ना, ऐसा बोलते हैं। तो इसलिए इंडस्ट्रियल डीए लगता है। कोई जैसे डीआरडीओ इसरो वगैरह में काम करेंगे वहाँ पर आपको सेंट्रल डीए ही मिलेगा, क्योंकि 100% ओन बाय गवर्नमेंट है वो, ठीक है, ये नहीं है। तो ये फ़र्क होता है। कुछ लोग क्वेरी पूछे थे तो उनके लिए बता रहा हूँ। और डीए बदलते रहता है, वेरिएबल होता है, हर क्वार्टरली चेंज होता है हमारा, सेंट्रल में चेंज होता है हर छः महीने में, ठीक है। तो जैसे पहला क्वार्टर था अप्रैल मई जून, तो उस समय अप्रैल में चेंज हुआ, और फिर जुलाई अगस्त सितंबर अभी चेंज हुआ, 39.2 है। फिर सितंबर के बाद क्या आता है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, उसमें एक रहेगा, फिर ऐसे करके क्वार्टरली। लेकिन जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है उसकी स्टार्टिंग के छः मंथ के लिए एक होगी, बाद के छः मंथ के लिए, है ना, समझ गया होगा डिफरेंस। फिर junior executive group B E one position है जिसमें मैं हूँ अभी, ठीक है। दो इंक्रीमेंट लगे हैं मेरे, लेकिन अभी भी मैं जूनियर एग्जीक्यूटिव है, अगले साल मेरा प्रमोशन रहेगा, ठीक है। तो मैं, मैंने भी ज्वाइनिंग इतने पे ही की थी। इसका मतलब ये है कि चालीस हज़ार का बेसिक पे रहेगा आपका, जो ईयरली थ्री परसेंट इंक्रीमेंट हो हो के एक लाख चालीस हज़ार तक पहुँचेगा। मान लीजिए आप जूनियर एग्जीक्यूटिव ही रहते हैं अपनी ज़िंदगी भर, तो आपका चेंज कैसे आएगा सैलरी में? चालीस हज़ार है जैसे, तो उस पर तीन परसेंट का इंक्रीमेंट लगा दिए, बारह सौ कुछ आएगा, three percent of forty thousand करोगे तो बारह सौ कुछ आएगा। तो अगले साल आपका बेसिक हो जाएगा four one two double zero, है ना, प्लस कर दिए। फिर वैसे ही उसके अगले साल देखेंगे तो three percent of four one two double zero निकालोगे, जो भी वैल्यू आएगी वो प्लस हो जाएगी एग्जिस्टिंग बेसिक पे में फोर वन टू डबल ज़ीरो में, ठीक है। ऐसे करते करते वो मैक्सिमम कहाँ तक जाएगा, एक लाख चालीस हज़ार तक। ये मतलब होता है इस लाइन का, ठीक है। ये बेसिक पे हुई। वैसे ही सीनियर असिस्टेंट का देखेंगे तो group C N E six non executive six है ये नंबर, जिसका बेसिक पे है छत्तीस हज़ार और तीन परसेंट से इंक्रीमेंट हो हो के वो पहुँचेगा एक लाख दस हज़ार। कभी कभार ऐसा होता है ना, कुछ लोग प्रमोशन छोड़ देते हैं, प्रमोशन आपके ऊपर रहता है, अगर हुआ है आपका प्रमोशन आप लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते हैं, तो कुछ अपने पर्सनल रीजंस की वजह से लोग छोड़ देते हैं, तो ऐसे तब के केस में ऐसे बढ़ता है, ठीक है। नहीं तो प्रमोट हो गए सीधा आप नेक्स्ट पे स्केल पे चले जाते हैं। फिर जूनियर असिस्टेंट की वैसे एन ई फोर लिखा है यहाँ पे, एन ई फोर मतलब नॉन एग्जीक्यूटिव फोर, उसकी सैलरी थर्टी वन थाउजेंड ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है, वो जाएगी नाइन्टी टू थाउजेंड तक। एन ई वन से लेके आप देखे होगे मेरे प्रमोशन वाले वीडियो में, एन ई वन से लेके दस तक जाता है, जैसे जैसे बढ़ते जाता है नंबर वैसे वैसे आपकी ग्रुप बढ़ते जाएगी। ग्रुप सी में रहेंगे, फिर ग्रुप बी में आएंगे। एन ई टेन के बाद आपका जूनियर एग्जीक्यूटिव आता है, ये जो ग्रुप बी है, फिर असिस्टेंट मैनेजर आता है, वो भी ग्रुप बी है, ई टू बोलते हैं उसको। फिर उसके बाद मैनेजर बनते हैं, ग्रुप ए वाली बनती है वो पोजीशन जो ई थ्री होती है, ठीक है। सजेस्ट करूंगा मैं कि आप इस पोजीशन के लिए ज़रूर ज़्यादा ट्राई करें जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए, क्योंकि सीनियर असिस्टेंट और जूनियर असिस्टेंट में रहेंगे ना आपको सालों लग जाएंगे जूनियर एग्जीक्यूटिव पहुंचने में ही, है ना, डेजिग्नेशन में। फिर उसके बाद कब ग्रुप ए वाले में जाएंगे। लेकिन अगर जू-, जूनियर एग्जीक्यूटिव आप बनते हैं तो पाँच सात, पाँच सात साल में, छः साल में आप ग्रुप ए में पहुंच जाएंगे। इक्कीस बाईस में ज्वाइन करिए, अट्ठाईस उनतीस में आप मैनेजर बन जाएंगे, तो सैलरी वगैरह इंजॉय करने में मज़ा आएगा, ठीक है। जस्ट मेरा सजेशन है, बाकी आपका पर्सनल चॉइस है। अगर आपको दिक्कत हो रही है, अगर यही निकल रहा है आपसे, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, ये भी जॉब अच्छी है, अ, इसमें भी आपको ठीक पे मिलेगा, बस पे थोड़ा कम रहेगा। और प्रमोशन आप बहुत लंबा कैरियर भी बिताएंगे तो उस लेवल तक नहीं पहुंच पाएंगे जो जूनियर एग्जीक्यूटिव से स्टार्ट करके पहुंचेंगे। बस यही कहने का मतलब है मेरा, ठीक है। एमोलमेंट्स देख लीजिए, बहुत काम के हैं आपके। बेसिक पे मिलेगा, जैसे मैंने यह होता है, अभी आपका मान लेते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव में सिलेक्शन हुआ है तो चालीस हज़ार मिल रहा है, ठीक है। डियरनेस अलाउंस मिलेगा, I D A industrial dearness allowance thirty nine point two percent of basic pay, बदलते रहता है। अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ थर्टी नाइन पॉइंट टू रहेगा, तीन चार महीने बाद कुछ और रहेगा। सैलरी स्लिप वाले वीडियो में आपने देखा होगा मैं थर्टी सिक्स या थर्टी सेवन बोला था डीए का वैल्यू, तो वो उस टाइम वही चल रहा था, अभी ये चल रहा है। कैलकुलेट करने का सैलरी वही तरीका है जैसे वहाँ पे है, ठीक है। पर्क्स है thirty five percent of basic pay, ये फिक्स रहता है किसी भी डेजिग्नेशन पे। Thirty five percent of forty thousand निकाल लो, डीएनएस अलाउंस निकाल लो thirty nine percent, thirty nine point two percent of forty thousand और बेसिक पे फोर्टी थाउजेंड, तीनों को ऐड कर दो, करीब सत्तर हज़ार के आसपास पड़ेगा। और एच आर ए मैं काउंट नहीं कर रहा हूँ, एच आर ए सत्ताईस परसेंट अठारह परसेंट जैसा है, मैंने वो सैलरी स्लिप वाले में बनाया वैसे ही है, और ऑफ बेसिक पे निकलता है वो। एच आर ए मैं क्यों नहीं काउंट कर रहा हूँ, क्योंकि जनरली आप ज्वाइन करेंगे तो एच आर ए आपको चला जाएगा हाथ से, क्योंकि आप कहीं ना कहीं क्वार्टर अवेल करेंगे या तो कहीं ना कहीं रहेंगे, तो ये हाथ में आता नहीं है। तो हाथ में जो सैलरी आएगी वो ये तीन कंपोनेंट रहेंगे। इस पर माइनस कर दीजिए दस बारह हज़ार, क्योंकि पी एफ कटता है उसमें जो, और इनकम टैक्स करता है जो मेजर रहता है, वही दस हज़ार काउंट हो जाएंगे। और एक आध दो हज़ार आप अदर डिडक्शंस मान के चलिए, तो वही दस बारह माइनस करेंगे तो पचपन सत्तावन अंठावन के आसपास आ जाएगी इसमें, है ना। वैसे ही इस हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिएगा इसमें और इसमें। फिर उसके बाद यहाँ देख रहे हैं अदर बेनिफिट्स हैं which includes C P F. C P F वही प्रोविडेंट फंड होता है जो मैं सैलरी स्लिप वाले वीडियो में आप देखोगे कटता है पैसे, बारह percent of basic plus D A कटता है, वैसे उतना सरकार भी देती है, वो कहीं इमेजिनरी अकाउंट में आपके सेव हो रहा है। आपको इसका डिटेल देते रहते हैं फाइनेंस वाले साल दर साल कि कितना पैसा जमा होते जा रहा है, उस पर बाद में रिटर्न मिल जाएगा आपको इंटरेस्ट लग के। ग्रेजुएटी जो आप सर्विस किए हैं आप अपने मतलब अथॉरिटी में, तो उसके उसके बिहाफ में मतलब रिटायरमेंट में मिलता है या वॉलेंट्री रिटायरमेंट में कुछ अमाउंट मिल जाते हैं लमसम, ठीक है। Social security schemes related to accidents या डेथ्स होती है या फिर पर, परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है आपको, तो उससे रिलेटिंग रिगार्डिंग आपको रिलीफ मिलता है, रिफंड मतलब रिफंड नहीं बोलूँगा, समझ लीजिए कुछ कुछ रिलीफ फंड मिल जाएगा आपको, आपको या आपके फैमिली को, है ना, तो उससे रिलेटेड है। मेडिकल बेनिफिट्स जैसा मैं बताया हूँ मेडिकल वाले वीडियो में, स्कीम है स्कीम भी में मिल जाएगा, और क्या बोलते हैं आपको मेडिकल बेनिफिट्स सारे जो हॉस्पिटल से टाई अप हैं वो सारे मिल जाएंगे, है ना। वहाँ पे आपका इलाज फ्री में हो जाएगा। एक ग्रीन कार्ड बनता है हम लोगों का, वो दिखाओगे सब कुछ हो जाता है, बशर्ते आप एडमिट होने चाहिए। कोई और अदर टेस्ट है जैसे डेंगू मलेरिया का करा रहे हैं तो वो सब के लिए आपको पे करना पड़ेगा, है ना। दांत वाँत का मिल जाता है, मेडिकल वाले वीडियो में देख लेना आप, बाकी उतना डिटेल में बताया वहाँ पे, ठीक है। बाकी यहाँ लिखा है देखिए, जैसे सी टी सी लिखा हुआ है तेरह लाख का, तो तेरह लाख तो नहीं बनते। मेरा खुद का जो इन हैंड सैलरी अगर मिलाऊँ तो भी दस तक पहुँचेगा जो हाथ में मेरे पैसे आते हैं। तो इसमें इंक्लूडेड है, मैं गिन के चल रहा हूँ मेडिकल पंद्रह हज़ार जो क्वार्टरली मिलता है, साथ ही साथ नाइट अलाउंस मिल जाता है जो मेरे को हर महीने, तो उनको भी मिला के चलूँ तो दस तक पहुँचता हूँ मैं दो इंक्रीमेंट लगने के बाद। तो कॉस्ट टू कंपनी है ये, ये आपकी इन हैंड सैलरी नहीं है। तो इन इन हैंड सैलरी आपको जैसे मैं बताया वो यहाँ पर तीन ये कंपोनेंट निकालिए और माइनस कर दीजिए दस बारह हज़ार। स्टार्टिंग के लिए आप इतना ही समझ के चलिए, है ना। तेरह लाख भाई मैं अब कैलकुलेशन एग्जैक्ट तो मुझे पता नहीं है, अभी तक मैं फिगर आउट नहीं कर पाया हूँ, कभी पता लगेगा तो बता दूंगा, आपको पता है तो मुझे बता देना भाई, है ना। कॉस्ट टू कंपनी वैसा होता है ना, जैसे कुछ लोगों का पचास लाख का पैकेज लगता है लेकिन हाथ में सैलरी महीने की एक लाख ही आ रही है, तो वो बीच का कैलकुलेशन क्या है वो कंपनी वाला बता सकता है, या तो उनको भी नहीं पता होता कभी बार, है ना, जो वहाँ काम कर रहा है। तो जब पता लगेगा मैं बता दूंगा। वैसे ही तो ये एग्जैक्ट फिगर मत समझिए कि थर्टीन लाख डिवाइड बाय ट्वेल्व किया तो वन पॉइंट समथिंग आ जाएगा आपके हाथ में, बस ये मेरा कहने का पर्पस है। पर भी सैलरी अच्छी होती है, पचास पचपन भाई, पचपन साठ के बीच में आ रही है आपको इक्कीस बाईस साल में, जो अच्छी चीज़ है मेरे को लगता है, है ना। हाथ से मत गवाइएगा मौका, क्योंकि जॉब जो है ये इसमें कोई इतना बहुत ज़्यादा एकदम आपको प्रेशर, एकदम जान का ख़तरा आ गया ऐसा कुछ नहीं होगा। हाँ, फायर वाले में थोड़ा हो सकता है, ठीक है। फिर आते हैं इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन पे। काम की चीज़ें यहाँ पर क्या है, फाइनल सेमेस्टर में है या फिर सेमेस्टर वाइज या फाइनल ईयर वाइज है तो भाई आप कट ऑफ डेट के पहले आपका ख़त्म हो जाना चाहिए। एटलीस्ट आप जब एप्लीकेशन वेरिफिकेशन हो रहा है आप उस समय डिग्री प्रोड्यूस कर सकें, एटलीस्ट प्रोविजनल वाली दिखा पाएँ, ठीक है। Age, experience, all other criteria will be reckoned है, यही कट ऑफ डेट है आपकी, सब यहीं से काउंट होगा, एज वगैरह एक्सपीरियंस वगैरह। ओबीसी वाले ध्यान रखें, फाइनेंशियल ईयर 23-24 का बनवा लें एज ऑफ 2020, जो, uh, जो डेट है वो, है ना। एस टी एस सी का भी ऐसे ही है, डिसेबिलिटी का भी ऐसे ही है, सारे सर्टिफिकेट आप 4/9/2023 से पहले बना लेना, <coughs> ठीक है, वो कट ऑफ डेट है आपकी, क्योंकि ई डब्ल्यू एस के लिए भी ऐसी ही है, 2023-24 का बना होना चाहिए, ठीक है। ये सब तो आप समझते ही हैं। और एक्स सर्विस मैन अपने डिस्चार्ज सर्टिफिकेट वगैरह सब रखें। और, और काम की चीज़ें मैं क्या बताऊँ आप लोगों को, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, और certificate should be issued by competent authority, either should be in Hindi और इंग्लिश, है ना। इनकेस अगर आप मास्टर्स वगैरह कर रहे हैं तो ग्रेजुएट डिग्री मतलब प्रोड्यूस कर पाएँ, एटलीस्ट इंटीग्रेटेड मास्टर्स कर रहे हैं तो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है आपको एक साथ भी डिग्री मिलती होगी, तो एटलीस्ट ग्रेजुएशन का प्रोड्यूस करके बता पाएँ। और काम के, अरे यार छोड़ो, अ, फिर उसके बाद देखोगे तो हाँ ये काम की चीज़ है आपके, हाँ ये भी काम का है कि मल्टीपल पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो सेपरेट रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा आपको, अ, सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको बस फुलफिल करना है। यहाँ पे आ जाते हैं, ये बहुत बड़ा काम की चीज़ है आपके। देखिए यहाँ पे जो Common Cadre है, Common Cadre में बहुत सारी चीज़ें नहीं हुई है, ये पहला बार मतलब मर्ज किया जा रहा है सारे डिपार्टमेंट को। पहले ऐसा होता था ये सब अलग-अलग डिपार्टमेंट थे, ऑपरेशंस अलग है, कमर्शियल अलग है, लैंड मैनेजमेंट वाले अलग है, एयरपोर्ट सिक्योरिटी वाले अलग है, इन सबको मर्ज करके एक कर दिया गया है, ठीक है, पहली बार। और आप कहलाए जाओगे अब जो, जो Common Cadre में जूनियर एग्जीक्यूटिव में। तो इससे क्या हो रहा है कि अथॉरिटी को क्या बेनिफिट हो रहा है कि इनके लिए सबके लिए अलग-अलग रिक्रूटमेंट होते थे और टाइम वेस्ट होता था, रिसोर्सेज वेस्ट होते थे, तो सबको मर्ज कर दिए। इन सब के लिए कोई एक ऐसे स्पेशलाइज्ड डिग्री नहीं चाहिए, एनी ग्रेजुएट मांगा है तो उसी से समझ जाइए। आपको normal routine work, paper work में ही करना होगा। इधर इन सब डिपार्टमेंट में ऐसे ही है, थोड़ा ऑपरेशन में एक्स्ट्रा काम हो सकता है और एयरपोर्ट सिक्योरिटी में, बट बाकी जो चीज़ें जो पोजीशंस हैं उन सब में डेस्क वर्क है नॉर्मल, है ना। यहाँ भी डेस्क वर्क मिलेगा ज़्यादातर, आ, कुछ एयरपोर्ट्स में ऐसा हो सकता है कि आपको ऑपरेशन में एक्स्ट्रा काम मिल जाए, ठीक है। और अगर आप इसमें रिक्रूट होंगे तो अथॉरिटी का एक और बेनिफिट है कि आप मल्टी, मतलब एक बंदे में मल्टी स्किल डाली जाएगी, समझ के चलिए, है ना। ये सब हैंडल कर सकते हैं। जैसे ही आप सेलेक्ट होंगे इसमें आप लायबल हो जाएंगे, ऑपरेशंस का भी काम कर सकते हैं आप, लैंड मैनेजमेंट भी कर सकते हैं, आप कॉर्पोरेट प्लानिंग मैनेजमेंट सर्विस भी कर सकते हैं, है ना। आपको किसी का भी काम दिया जा सकता है, एक टाइम पे एक ही डिपार्टमेंट का देंगे, पर अगर ज़रूरत पड़ी तो दो डिपार्टमेंट को भी का भी काम संभालना पड़ जाए आपको, ठीक है। तो ऐसे इसको लेके चलिए, मैं ये समझाना चाह रहा हूँ। ये ऑपरेशंस में, टर्मिनल बिल्डिंग का मैनेजर बना देते हैं, अ, मतलब टर्मिनल में सही से काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जैसे मान लीजिए क्लीनिंग वगैरह सही से है कि नहीं, पैसेंजर्स की कोई ग्रीवेंसेस है तो उसको हैंडल करना, अ, सब कुछ सही से मैनेज हो रहा। और बता दूँ जैसे वीआईपी मूवमेंट है, अगर पीएम की मूवमेंट है या प्रेसिडेंट की मूवमेंट है तो वैसे उनको कैसे हैंडल कर रहे हैं। और जैसे सिक्योरिटी रिलेटेड हो गया, कुछ मशीन ख़राब हो गई, सिक्योरिटी वाली लाइन पे लाइन लगी जा रही है, वो कैसे मैनेज करेंगे। अ, आपके साथ और भी सीनियर्स भी रहेंगे और एयरक्राफ्ट के जो वर्कर्स होते हैं, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो लोग भी रहेंगे। कभी आप ऑब्जर्व करना किसी एयरपोर्ट में जाएंगे। टर्मिनल का मतलब यह है कि पैसेंजर जहाँ घुसता है ना जिस बिल्डिंग में, फिर निकलता है जहाँ से एयरक्राफ्ट में बैठने के लिए, तो उस बीच में एक बिल्डिंग होती है ना, अंदर में सब होता है। ये बड़े बड़े एयरपोर्ट्स में तो बहुत सारी चीज़ें रहती है, शॉपिंग के लिए भी रहता है, खाने पीने का भी रहता है, पर छोटे एयरपोर्ट जाओगे ना बहुत बहुत, वहाँ पर देखोगे कुछ लिमिटेड चीज़ें ही होंगी, घुसोगे और निकल जाओगे, आप पता भी नहीं लगेगा, ऐसा लगेगा कि एयरपोर्ट आया भी हूँ कि नहीं आया हूँ, है ना। तो ऑपरेशंस वाले उसमें देखते हैं, और पेपर वर्क तो रहता ही है, आरटीआई वगैरह से रिलेटेड रहते हैं, और भी और भी बहुत सारे फंक्शनैलिटी रहते हैं, बता दूंगा मैं, है ना, अगर टाइम मिलेगा तो। और कमर्शियल रिलेटेड टू समझ लीजिए फाइनेंशियल वायबिलिटी, कितना कैश फ्लो इन हो रहा है, आउट हो रहा है एक एयरपोर्ट में, उसके ऑपरेशनल कॉस्ट क्या क्या रहे हैं, गेट डेप्थ्स क्या है उसके पर airport to airport, non traffic क्या मतलब उससे रेवेन्यू आ रहा है, ये सारी चीज़ों पे मॉनिटर या फिर रिपोर्ट वगैरह बनाना कमर्शियल का काम है, कमर्शियल देखता है मतलब ये सब। लैंड मैनेजमेंट नाम से ही समझ में आ रहा है आपको, लैंड मैनेजमेंट मतलब लैंड एआई के अंडर है कुछ, तो अपन देते हैं कि जैसे बीएसएनएल नहीं देता है लैंड अपनी लीज़ पे ऐसा टाइप का, तो उससे रिलेटेड कोई भी डॉक्यूमेंट रिलेटेड वर्क होगा तो आप हैंडल करोगे, बाहर कम्युनिकेशन करना है अथॉरिटी से तो आप उसमें आएंगे, है ना। तो इसमें भी मतलब सीनियर्स रहेंगे, अभी जूनियर पोजीशन में आपको काम सीखना है बस, है ना। एयरपोर्ट सिक्योरिटी में फिर आते हैं तो जैसे वो एक्सरे मशीन हो गई, वो मेटल डिटेक्टर वाला डोर वाला हो गया एक, और हैंड वाला हो गया, सी I S F की दिखेगी कहीं आपको, कहीं छोटे एयरपोर्ट में जाएंगे तो अथॉरिटी के लोग भी करते हैं, तो उससे रिलेटेड है ये, ठीक है। Corporate planning and management service and eco planning, eco planning भी अभी जुड़ा है। तो ये जो पोजीशन है ये समझ लीजिए एयर ट्रैफिक डेटा मतलब कलेक्ट करता है, ठीक है, कि पैसेंजर कितने मूव किए एक एयरपोर्ट पे, कितनी फ़्लाइट की मूवमेंट हुई, उतरी और गई, और, और कार्गो वगैरह कितना आया गया, वैसा कलेक्ट करके डेटा उसको एक एक मंथली और ईयरली मैगजीन में कन्वर्ट करना, या फिर क्या बोलूँ उसको, एक एक बुकलेट टाइप का बनाना, ठीक है, जिससे क्या फ़ायदा होता है कि मॉडिफिकेशन अपग्रेडेशन करना रहता है एयरपोर्ट में, तो उससे रिगार्डिंग आपको एक ही जगह एक डेटा मिल जाता है, तो वो बनाने में corporate planning and management services आता है। और भी बहुत सारे अ, इसके वर्किंग होते हैं, उस पर डिटेल में मैं कभी बाद में बना दूंगा अलग से, नहीं तो बहुत लंबा हो रहा है। कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन पब्लिक रिलेशन से रिलेटेड होता है। पब्लिक रिलेशंस मतलब बाहर कैसे प्रोजेक्ट करें आप अथॉरिटी को, सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे लिंक्डइन हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, यहाँ पर कैसे पोर्ट्रे करना है, कैसे क्या पोस्ट डालने हैं। फिर ऑडियो और वीडियोग्राफी, कोई इवेंट होता है अगर अथॉरिटी में तो वो कैप्चर करना, बैनर्स बनाना, एडवर्टाइजमेंट्स क्रिएट करना और टेंडर्स के नोटिस बनाना, ई ई न्यूज़ लेटर बनाना, ये सब चीज़ें मतलब कॉरपोरेट कम्युनिकेशन में आती हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें आप करेंगे। फिर उसके बाद कॉरपोरेट अफेयर और कंपनी सेक्रेटरी में उतना आइडिया तो नहीं है मेरे को, पर जितना मुझे पता चला है ये कोई बड़े पोजीशन पे कोई पर्सन होगा तो उसके आप पीए का रोल करेंगे, तो उनके और बाकी लोगों के बीच में कैसे कम्युनिकेट करना है ये पोजीशन आपको दी जाएगी इसमें, जितना मेरे को पता लगा है। इसके बारे बारे में डिटेल अगर कुछ पता चलेगा तो मैं बता दूँगा। होपफुली आपको आइडिया आ गया होगा। इन सब में कहीं भी आप काम कर सकते हैं और एक से ज़्यादा में भी काम कर सकते हैं। फिर उसके बाद ये आ, कुछ एम्प्लॉयज़ अगर बा, बाहर से आ रहे हैं, कहीं और से पी एस यू से आ रहे हैं या फिर सेंट्रल से आ रहे हैं, तो उनके पे रिगार्डिंग है, उस पर आप देख लेना। मतलब मुझे तो उतना समझ में नहीं आया ये दो लाइन, आपको समझ में आ जाए तो बेटर है। कुछ पे आपका प्रोटेक्ट करके रखने पे रिलेटेड है, आ, मुझे जेन्युइनली बता रहा हूँ, मुझे नहीं <laughs> समझ में आया, आप पढ़ लेना। यहाँ देखिए सी डी ए लिखा हुआ है, सी डी ए मतलब central D A regarding pay scale, यहाँ पर I D A लिखा हुआ है। तो P S Us generally I D A पे चलते हैं, है ना, ये एक चीज़ क्लियर हो गई होगी। फिर उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस देखेंगे तो आ, कोई भी कांड करेंगे आपको तो पेल दिया जाएगा, ये तो जानते ही हैं, पहले लाइन में यही लिखा है। काम की चीज़ें और बता देता हूँ तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा सारे पोस्ट के लिए, यहाँ पर लिखा हुआ है conducted for all the post, computer based test. इसका सिलेबस अभी आया नहीं है, देखते रहिए, साइट पे आ जाएगा। प्रेस नोट लिखा हुआ है यहाँ पे, देखते रहना है। खास बात यह है भाई कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है भाई, आँख बंद करके शुरू हो जाना, नहीं बने तो <laughs> तो ये मतलब आपके ऊपर है, बस मैं मजाक कर रहा हूँ। फिर उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे शॉर्टलिस्ट आपके एग्जामिनेशन के मार्क्स पे होंगे, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन वेरिफिकेशन, वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बोल लीजिए। कंप्यूटर लिटरेसी टेस्ट किस केस में होगा, सीनियर असिस्टेंट और जूनियर असिस्टेंट के केस में। Physical measurement and endurance test, ये ड्राइविंग टेस्ट है, ये फायर सर्विसेज के लिए होगा, ठीक है। समझ में आ रहा होगा फायर सर्विसेज एक्टिव क्यों है, मैं बोल रहा हूँ उसमें मूवमेंट थोड़ा है आपका, है ना, इसलिए ये सब रिक्वायर्ड है। और इनकी गाड़ी भी होती है अलग से, वो जो लाल कलर की देखे होगे ना, जिसमें सीढ़ी भी होती है, बत्ती लगी होती है, फायर मतलब पानी वानी भी मार सकते हैं, वैसे अथॉरिटी की खुद की होती है, है ना। आ, फिर आते हैं क्या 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 काम का चीज़, क्या कॉल लेटर वगैरह आ जाएगा, ये सब बता दिए। जैसे यहाँ लिखा हुआ है ये काम का पॉइंट, इसके लिए computer literacy test in M S office, क्योंकि मैं बताया डेस्क जॉब है तो कंप्यूटर रहेगा आपके पास, इंटरनेट रहेगा, प्रिंटर वगैरह रहेगा। मोस्टली आप पेपर वर्क करेंगे, एक्सेल शीट्स, वर्ड्स, इस पे काम, एम एस ऑफिस पे ही काम रहेगा मोस्टली, ठीक है। तो थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज रखना है बस आपको, तो ये क्लियर करने पे ही आपको ये दो पोजीशन मिलेंगे। फायर सर्विसेज की जहाँ तक बात है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन तो होगा ही, प्लस फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट वगैरह भी होगा।
इस पे आ जाते हैं तो ये वाला पीडीएफ, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है फायर सर्विसेज चाहिए भाई। फायर सर्विसेज का आ, में क्या फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट हो गया, तो मेल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ दिया गया है और किसी पोजीशन के लिए नहीं है, ठीक है। तो देखिए हंड्रेड मीटर की रनिंग बारह सेकंड में आप पूरा कर लेते हैं तो बीस मार्क्स मिलेंगे, तेरह सेकंड में करते हैं तो अठारह मार्क्स मिलेंगे। ऐसे लाइक वाइज आप नीचे देख सकते हैं। वैसे ही रोप क्लाइंबिंग देखेंगे तो बीस सेकंड का टाइम दिया जाएगा और आठ मीटर का पोल होगा, सॉरी रोप है, है ना, रोप क्लाइंबिंग करना है, आठ मीटर का रहेगा, बीस सेकंड में आप जितना कर पाओ उस हिसाब से मार्क्स मिलेंगे। फुल हाइट कर लिए तो बीस marks, three by four height कर लिए तो सोलह मार्क्स। वैसे ही पोल क्लाइंबिंग है, तीस सेकंड दिए होंगे, आठ मीटर का पोल होगा, कितना भी कर लोगे उस हिसाब से आपको मार्क्स मिलेंगे। फिर sixty metre running with human dummy, पचास पचास के जी का रहेगा डमी, और कितने सेकंड में आप कर रहे हैं साठ मीटर, वो उसके हिसाब से मार्क्स मिलेगा। समझ रहे हो आप फायर में कभी कभार उठा के बाहर से लाना पड़ता है जहाँ आग लग रही है, तो वहाँ से एटलीस्ट किसी को उठा के ला पाए, इसलिए ये सारे टेस्ट हैं, उससे रिलेट करिए थोड़ा। फुल लैडर क्लाइंबिंग, लैडर भी होती है, और देखे होगे आप फायर वाली गाड़ी में कितने सेकंड में आप फुल लैडर चढ़ ले रहे हैं, पैंतीस सेकंड लगा रहे हैं, बीस मार्क्स मिलेंगे, लाइक वाइज, है ना। ज़ीरो मार्क्स अवॉर्ड किए जाएंगे अगर ये सारे केस है। अगर आपने सोलह सेकंड से ज़्यादा लगा दिया हंड्रेड मीटर रनिंग में तो आपको ज़ीरो मार्क्स, ऐसे करते हुए सारे टेस्ट के लिए लिखा हुआ है, देख लेना आप लोग। सिमिलरली फीमेल कैंडिडेट्स के लिए बस थोड़ा क्या है, लिमिट्स थोड़ी लूज़ कर दी गई है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, सेम बाकी है इसमें देखेंगे तो। फिर ज़ीरो मार्क्स है अगर लिमिट क्रॉस करते हैं तो, ठीक है। और यहाँ लिखा हुआ है आखिरी में सिक्सटी मार्क्स चाहिए मिनिमम, सारे मार्क्स मिला के, मतलब पांचों टेस्ट हुए उसमें जितने भी मार्क्स मिले आपको साठ से ऊपर होना चाहिए क्वालिफाई करने के लिए। बाकी बाकी लोग जैसा परफॉर्म कर रहे होंगे उस हिसाब से सिलेक्शन, ठीक है। उसके अलावा देखेंगे तो फिजिकल वो था, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट था, ये वाला फिजिकल मेजरमेंट स्टैंडर्ड्स क्या चाहिए, ये भी फायर सर्विसेज के लिए देख रही है, या मिनिमम हाइट वेट कितना होना चाहिए, फिर उसके बाद चेस्ट कितना एक्सपेंड और आ, वो होना चाहिए और नॉर्मली कितना होना चाहिए, फीमेल्स के लिए नहीं है एप्लीकेबल। आई साइट बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ देख रहे हो सिक्स बाई सिक्स चाहिए विदाउट ग्लासेस भाई, हाँ। ऊपर से कलर का भी देख लीजिए भाई, नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस नहीं होनी चाहिए, near vision with eye each eye without glasses N five होना चाहिए, देख रहे हो, है ना। थोड़ा स्ट्रिक्ट रिक्वायरमेंट्स हैं। फील्ड ऑफ विजन देख लीजिए फुल होना चाहिए, hearing normal, speech normal, refractive index मतलब कोई ब्लरी आप ब्लर ना हो आंखें आपके, मतलब आँख ब्लर ब्लरी ना दिखता हो आपको। डिस्क्वालिफिकेशन देखिए नॉकिंग नी में है, बो लेग्स में है। नॉकिंग नी मतलब कि जब स्ट्रेट खड़े होते हैं तो चिपके ना हो आपके नीज, है ना। और बो लेग्स मतलब बहुत दूर दूर ना हो, एक स्ट्रेट खड़े होने पे थोड़ा डिफरेंस होना चाहिए बस, ठीक है। डिग्री ऑफ स्क्विंट मतलब कि आंखें कभी कभार देखे हो कि आपको देख रही नहीं होती, एक आपको देख रही है दूसरी वाली कहीं और देख रही है, तो वो डिग्री ऑफ स्क्विंट कहलाता है। फ्लैट फुट एकदम नहीं होना चाहिए, कोई भी physical deformity, chronic disease, major operation कुछ भी नहीं होना चाहिए, तुरंत डिस्क्वालीफाई हो जाओगे भाई। फायर वाला थोड़ा स्ट्रिक्ट है, है ना।
सब समझ लीजिए वही फायर में बचाने का केस है ना, जहाँ फायर लगी वहाँ दौड़ भाग करना पड़ता है विद इन एयरपोर्ट और विसिनिटी में उसके, है ना। जैसे और, और भी रूटीन वर्क जैसे हो गए, वो अलार्म्स देखते हैं हर साइड पे जाके कि सही साइड चल रहे हैं कि नहीं, उसको टेस्ट करते हैं स्मोक इंटेंशनली क्रिएट करके ताकि वो अलार्म जनरेट हो रहे हैं कि नहीं। अलार्म जनरेट होता है तो सबके पास कॉल चले जाता है। तो ये सारी चीज़ें मेंटेन करना, फायर एक्सटिंग्विशर देखना हर साइड पे रहता है, हम लोग के में तो ऐसे ही रहता है। तो ये काम बता रहा हूँ फायर का। वापस बैक आते हैं। फिर एक और काम की चीज़ भाई, आपको लाइसेंस बनवाना पड़ेगा, L M V licence at the time of application verification, ये तो रखना ही है आपको। फिर उसके बाद सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको कौन सा बनवाना है, हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना है within two year of induction. अगर नहीं बनवाएंगे तो प्रमोशन में दिक्कत आएगी, ठीक है। तो ये फायर सर्विसेज के लिए ही है सिर्फ, और कहीं नहीं। और उसके बाद ये सारे तो एप्लीकेशन वेरिफिकेशन है, बाकी एनओसी है, एनओसी लेके आना पड़ेगा। प्राइवेट से नहीं लगता, पर central government, state government, autonomous body या फिर पीएसयू से आ रहे हैं तो फिर लगेगा एनओसी, ठीक है। तो अपने एम्प्लॉयर का, हाँ, इसके साथ एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट एनओसी की जगह नहीं लेगा, रेजिग्नेशन लेटर ये सब कुछ भी दिखाएंगे तो एनओसी की जगह नहीं एक्सेप्ट होगा, ठीक है। फिर उसके बाद ये टेस्ट के बारे में है, टेस्ट अगर आप पास कर गए फिजिकल कंप्यूटर वाले तो आप हो जाएंगे, थ्रू हो जाएंगे। फिर यहाँ पर ये काम की चीज़ देख लीजिए, बहुत काम की चीज़ है, जूनियर एग्जीक्यूटिव फायर सर्विसेज में बॉन्ड है आपका, ठीक है। ट्रेनिंग तो जाएंगे ही, ट्रेनिंग शायद कोलकाता और दिल्ली में होती है फायर की, पाँच छः महीने की ही होगी ज़्यादा से ज़्यादा, एग्जैक्ट मेरे को नहीं पता है। उस समय आपको अलाउंसेस पे वगैरह मिल जाएगी, लेकिन ध्यान रखिए आपका बॉन्ड पाँच लाख का होगा तीन साल के लिए, after the completion of training. Training ख़त्म करने के बाद तीन साल वो चालू होंगे, है ना। मैं अभी बॉन्ड में हूँ, दो साल मेरे बॉन्ड के हो गए हैं, एक साल बाकी है, उसके बाद मैं भी बॉन्ड से रिलीज़ हो जाऊँगा। तीन साल का बॉन्ड था मेरा भी, सात लाख, छः लाख, पाँच लाख था शायद, मेरे को एग्जैक्ट ध्यान नहीं है। श्योरिटी बॉन्ड वाला वीडियो बनाया, वहाँ जाके देख लेना, है ना। ये काम का इसलिए है कि घुसने से पहले आपको पता रहना चाहिए। प्लस अगर आप किसी और सर्विस की प्रिपरेशन वगैरह कर रहे हैं, वहाँ सिलेक्शन हो गया तो जाते समय भी आपको ध्यान रखना है ना कि कहाँ बॉन्ड ट्रांसफ़र हो सकता है, कहाँ नहीं हो सकता। तो वही पॉइंट ऊपर मैं बता रहा था कि अगर कोई ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ इसरो डी आर डी ओ जैसी जगहों पे जहाँ पे बॉन्ड नहीं है, तो पहले ही आपको ख़त्म करके आने बोलेंगे वो, तो उतना सेव करके रखना पड़ेगा आपको, है ना। तो दोनों साइड पता होना चाहिए। फिर उसके बाद वेरिफिकेशन वगैरह से रिलेटेड है, कहीं भी पोस्टेड रहोगे। पोस्टिंग के केस में मैं आपको बता दूं, जो यहाँ पे लॉ वाला था उनका R H Q C H Q होता है, जितना मेरे सीनियर्स बचाएं। सी एच क्यू मतलब कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर जो दिल्ली में है, और आर एच क्यू मतलब रीजनल हेडक्वार्टर्स जो रीजन वाइज है। ए आई में पांच रीजन है, east west north south north east, पाँच।
इनके हेडक्वार्टर कहाँ है? ईस्ट का है कोलकाता में, वेस्ट का है मुंबई में, नॉर्थ का है दिल्ली में, साउथ का है चेन्नई में, नॉर्थ ईस्ट का है गुवाहाटी में। इनमें से कहीं पोस्टिंग होगी लॉ वालों की, और आर्किटेक्ट वालों की भी होती है, आर्किटेक्चर जूनियर एग्जीक्यूटिव आर्किटेक्चर में होते हैं, बाकी सबकी कहीं भी पोस्टिंग हो सकती है, है ना। ग्रुप सी और ग्रुप, ग्रुप सी वालों का तो ऐसा है कि विद इन रीजन होती है, अगर एक रीजन में पोस्टिंग हुआ तो, और इनका ट्रांसफ़र मोस्टली नहीं होता है। जे ई ए एम होने के बाद ही ट्रांसफ़र होगा आपका, ए एम होने के बाद मोस्टली, जे ई पे भी नहीं होता है। विद इन रीजन या विद इन ऑफिस कहीं ट्रांसफ़र हो जाओगे ऐसा हो सकता है, पर ए एम कैडर पे ही होगा। ये फाइनेंस भी ऐसे ही है, कॉमन कैडर तो पहली बार है तो देखना पड़ेगा, और फायर सर्विसेज में भी ऐसे ही है, ठीक है। तो पोस्टिंग रिलेटेड आपको, और चॉइस तो नहीं मिलती है भाई, मेरे को जितना पता है कि आपको चॉइस आपको शुरुआत में ही मिल जाए ऐसा तो नहीं है, बाद में कभी आप अप्लाई करेंगे ट्रांसफ़र सीज़न में तो मिल सकता है, ठीक है। उस पर बाद में आऊँगा और बहुत सारी चीज़ हो जाएगी यार, इतना देर से बोल ही रहा हूँ और तो ख़त्म ही नहीं होगा। अ, फिर उसके बाद क्या काम किया, हाँ काम की चीज़ ये है कि हज़ार रुपये लगेगा जीएसटी इंक्लूड करके नॉर्मल, और ये ऑनलाइन ही पे करना है। एग्जाम्प्ट कौन होगा? S C, S T, P W D candidates, female candidates और ऐसे लोग जो अप्रेंटिस रहे हैं एक साल के लिए ए आई में, ऐसे लोगों को फ़ी नहीं देनी है, ठीक है, ध्यान रखें। हाँ ये देख लीजिए भाई, प्रिंट आउट मत भेज दीजिएगा ए आई को, अपने पास प्रिंट आउट रखे रहिए फ्यूचर पर्पस के लिए, कुछ भी है ऑफलाइन नहीं भेजना इनको, है ना। ऑनलाइन एग्जामिनेशन मेजर सिटीज़ में होगा इंडिया के, तो इसके लिए वेट कर लेना, अभी तो कुछ आया नहीं है। हाँ ये देख लीजिए, टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा कोई ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए, और कंप्यूटर टेस्ट जो होगा वो बाइलिंगुअल रहेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए रहेगा, ठीक है। तो होपफुली आपको सब समझ में आ गया होगा। और हाँ ये भी देख लीजिए, बियर कोई भी लाइबिलिटी नहीं रखेगा प्रीवियस जॉब की आपकी ए आई, है ना, तो ध्यान रखिएगा। बॉन्ड वगैरह ट्रांसफ़र हो सकता है, पर और कुछ जैसे salary, leave related, pension related कुछ लाइबिलिटी नहीं लेगा आपकी, है ना, अथॉरिटी पुराने जॉब का आपके। तो ये है पोजीशन भाई, जूनियर एग्जीक्यूटिव Common Cadre के लिए आ, करिए, ट्राई करिए, और बाकी लोग भी ट्राई करिए। फाइनेंस वगैरह में ऐसा है कि आ, बहुत सारे सर्वे सैलरी रिलेटेड रहता है कि सैलरी सबको बराबर पहुंच रही है कि नहीं, आ, कोई ट्रांसफ़र से आ रहा जा रहा है तो उसको कैसे ट्रांसफ़र ग्रांट मिलता है, अमाउंट्स मिलते हैं, कुछ वैसा देखना। कोई भी ट्रांजैक्शन रिलेटेड कुछ भी काम है, जैसे पैसों का लेन देन है जहाँ पर एक्चुअल पैसों का ट्रांजैक्शन होगा, फाइनेंस के थ्रू गो थ्रू होगा वो चीज़ें, है ना, तो वो काम देख लीजिए, वैसा रहता है इसमें। फायर सर्विसेज बताया बचाने का, अकाउंट्स ऑफिस के तो ऑफिशियल वर्क रहेंगे, ये छोटे पोजीशन है तो आ, समझ लीजिए मैन पावर वाली रिक्वायरमेंट फुलफिल कर रहे हैं, कोई भी छोटे मोटे काम होंगे तो आपको करना होगा। लॉ से रिलेटेड काम हो गया तो वही लीगल केसेस कोई एआई पे चल रहे हैं या एआई से बाहर हैं तो उस पर आप करेंगे।
काम, या फिर अब कोई कॉन्ट्रैक्ट पे हायर्ड है तो उनको मैनेज करना, तो बाहर केस लड़ना, ऐसे चीज़ें आप लॉ में एक्सपेक्ट करिए, ठीक है। इनके सबके मतलब डेस्क जॉब ही हैं सिवाय फायर को छोड़ के, और, और Common Cadre में ऑपरेशंस में हो सकता है। जॉब अच्छी है, जैसे इमेजिन कर लीजिए पाँच सात मंजिला फ्लोर है, बिल्डिंग है, और एक फ्लोर में दो पार्टीशन बने हुए हैं, एक साइड पूरा आ, समझ लीजिए Common Cadre वाले बैठ रहे हैं, एक साइड फाइनेंस वाले, ऊपर देखोगे तो एचआर वाले बैठे हैं, इधर देखोगे लॉ वाले बैठे हैं। सबका काम एक ही टाइप का है, बस पेपर वर्क अलग अलग उस पर डिपार्टमेंट में कर रहे हैं वो। फाइल पुटअप करना, फाइल को कैसे मूव कराया जाता है, उसको सैंक्शन कैसे कराया जाता है, सर्कुलर्स जो आते हैं, जैसे ऑफिशियल जो स्टेटमेंट्स होते हैं, जैसे मतलब रूल्स रेगुलेशन होते हैं, वो सर्कुलर बोलते हैं हम लोग उसको, उसके हिसाब से एक्ट करना, फाइल बनाना, एक्सेल वगैरह में काम, ये सब चीज़ें इमेजिन करिए आप, ठीक है। बहुत बड़ा रूम होगा, वहाँ पर छोटे छोटे पार्टीशंस बना देंगे, आपको एक पार्टीशन दे दिया जाएगा, वहाँ बैठ के आप काम करोगे, नाइन टू फाइव टाइप। कोई नाइट शिफ्ट अलाउंस वगैरह नहीं होगा क्योंकि ये इसमें है नहीं, कोई ऐसा ऑपरेशन रिलेटेड नहीं है, आ, मतलब एयरक्राफ्ट रिलेटेड। फायर सर्विसेज में हो सकता है एक, है ना। और कुछ क्वेरीज आई थी, जैसे पोस्टिंग लोकेशन का बता दिया, तेरह लाख कैसे है वो बता दिया। पेंशन का कुछ लोग पूछ रहे थे, एनपीएस नहीं कटता है भाई, अपना पीएफ रहता है। एनपीएस में अगर बनाना चाहते तो पर्सनली आप अकाउंट बना सकते हैं, सैलरी का कुछ पार्ट वहाँ डाल सकते हैं, वैसा कुछ किया जा सकता है। एनपीएस ऐसे नहीं कटता है, सेंट्रल में रहता है वो, है ना, पीएफ रहता है उसी के मतलब एनालॉगस अपने। और मेडिकल वगैरह का बता दिया हूँ, मेडिकल कैसा मिलता है, स्कीम है, स्कीम भी मेडिकल वाली वीडियो देख लेना। डीए का भी बता दिया आपको। फर्नीचर अलाउंस वगैरह मिलता है कि नहीं वो सब पूछ रहे थे कुछ, तो फर्नीचर अलाउंस नहीं रहता है भाई, मोबाइल के लिए मिलता है, शूज़ के लिए मिलता है, यूनिफॉर्म के लिए मिलता है। मोबाइल में अभी अभी कुछ चेंजेस आए, पहले एक फिक्स्ड अमाउंट मिल जाती थी आ, हर तीन साल के लिए, और डेजिग्नेशन वाइज नहीं था। अभी कुछ टाइम पहले ही, एक महीने डेढ़ महीने पहले एक नया अमेंडमेंट आया है, उसमें मतलब डेजिग्नेशन वाइज अब आपको अमाउंट मिलेगी, जितना हायर पोजीशन पे रहेंगे उतना ज़्यादा अमाउंट मिलेगा। तीन साल के लिए मिलता है, यूनिफॉर्म भी तीन साल के लिए रहता है, शूज़ पर ईयर रहता है, फर्नीचर नहीं रहता यार। पीएसयू, दूसरे पीएसयू में ये सब बहुत मिलता है, यहाँ नहीं मिलेगा। पीआरपी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस थे। पीआरपी दिवाली बोनस टाइप का मिलता है भाई, और बेसिक प्लस डीए टाइप का कुछ मिल जाता है अपने को, इतना लाखों में नहीं मिलता है जो बहुत सारी ऑयल वाली कंपनीज में मिलता है, उतना तो नहीं मिलता है यार। तो अभी तक मुझे तो नहीं मिला दो साल में एक भी, अभी लॉस में थी क्योंकि इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस के टाइम पे, कभी मिलेगा तो उस पर वीडियो बना दूंगा, ठीक है। टाइम मिलेगा कि नहीं दूसरे एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करने के लिए, तो मेरे को लगता है एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम मिलेगा आपको। कोई भी ऐसी पोजीशन नहीं है अथॉरिटी में मेरे को लगता है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो। सी एन एस और ए टी सी ही है, ए टी सी सबसे ज़्यादा लगती है मेरे को स्ट्रेसफुल, ठीक है। तो <clears throat> time तो मिल जाएगा, नाइन टू फाइव है, सैटरडे संडे ऑफ रहेगा, और ज़्यादा प्रेशर वाली भी नहीं है, आराम से काम कर सकते हो। इसके अलावा बॉन्ड का भी बता दिया, सारी चीज़ें तो मैंने बता दी हैं अपने तरफ से, जो क्वेरीज आप डाल रहे थे बहुत सारे। कुछ लोगों का ये भी है कि पोस्टिंग लोकेशन मुझे मेरी मिलेगी कि नहीं, तो जैसे मैं पोस्टिंग लोकेशन वाला वीडियो बनाया ऑलमोस्ट वैसे ही है, बस लॉ वालों का और आर्किटेक्ट जूनियर से एग्जीक्यूटिव आर्किटेक्चर वालों का फिक्स रहता है थोड़ा।
वरना आपके केस में आपको एकदम अपना लोकेशन चाहिए तो भाई हाथ पैर मारने पड़ेंगे, आपके रिलेशंस कैसे हैं वो सब मैटर करेगा। अ, फिर भी मिले ही ज़रूरी नहीं है। तो पोस्टिंग लोकेशन का, अ, थोड़ा सा तकलीफ़ हो सकता है। अ, पर लेडीज़ लोग के केस में मैरिटल स्टेटस पे मिल जाता है बहुत, अ, ये है, या फिर कोई मेडिकल बहुत ज़्यादा इमरजेंसी का केस चलता है, आपको एक लोकेशन पे ही आपका काम बन रहा है तब आपको मिल सकता है। तो बहुत लोग बहुत ट्राई करते हैं, इस पर ज़्यादा नहीं सोचने का है, तो अब मैं क्या ही बोलूँ, बाकी आप अथॉरिटी आके समझ पाएंगे। और बहुत सारे डिपार्टमेंट्स मैं खुद भी नहीं जानता हूँ, कोई बहुत सारी चीज़ें मैं नहीं बता पाऊँगा क्योंकि, अ, कुछ चीज़ें आप उस डिपार्टमेंट में काम करके ही जानते हैं। तो जितना हो सके क्लोज टू पहुँच रहा हूँ मैं। और कुछ क्वेरीज होंगी आपकी तो आप इस वीडियो के कमेंट में डाल देना, उस हिसाब से मैं आगे वीडियो बना दूंगा, है ना। फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।